हाय एवरीवन, पिछले वीडियो में आपने सुना कि इनफर्टिलिटी के कपल्स यानी कि सब फर्टिलिटी जिनको बच्चा होने में दिक्कत आ रही है, उसमें हम क्या टेस्टिंग करते हैं, उनको कब हॉस्पिटल आना चाहिए। कई बार जेन्युइनली प्रेशर की वजह से वो आते हैं कि भाई ससुराल की तरफ से प्रेशर आ रहा है या पीयर प्रेशर आ रहा है, जो भी है, ठीक है। मैंने आपको पूरा आपको बताया कि हम क्या क्या टेस्ट करते हैं। अगर ये टेस्ट आपको नहीं समझ में आया तो आप समझ में आ जाएंगे कि ये टेस्ट क्यों लिखे गए। एचएसजी पेनफुल होता है, उसकी जगह लैप्रोस्कोपी करा सकते हैं। किस केस में लैप्रोस्कोपी ज़्यादा ज़रूरी होती है, किस केस में सिर्फ एचएसजी से काम चल सकता है, ये सब मैंने आपको बता दिया। आज हम डिस्कस करेंगे कि ओवुलेशन इंडक्शन यानी कि आपके डॉक्टर ने आपकी दवाइयाँ शुरू कर दी, तीन स्टेप होते हैं। ये तीन स्टेप्स मैं आपको बताऊंगी कि हम किस तरह से पेशेंट में प्रोग्रेस करते हैं ट्रीटमेंट के, ठीक है। तो ये सब आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मान लीजिए आपके सारे टेस्ट हो गए, आपको ट्यूब में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर ट्यूब की प्रॉब्लम है तो ट्यूबल सर्जरी होगी, यानी आपके डॉक्टर बोलेंगे आपकी ट्यूब बंद है, या तो आईवीएफ कराओ या फिर ट्यूब की सर्जरी कराओ, उसमें हम नहीं घुस रहे, वो हम बात ही नहीं कर रहे। मेल में प्रॉब्लम है, मेल इनफर्टिलिटी है, तो मेल जो एंड्रोलॉजिस्ट हैं, जो यूरोलॉजिस्ट हैं, वो उसको चेक करेंगे और बताएंगे। अगर मेल की प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है पार्टनर की, मेल पार्टनर की, तो फिर आपको डोनर सीमेन लेना पड़ेगा। जैसे कि ब्लड आता है ब्लड बैंक में, वैसे ही डोनर सीमेन जो है सीमेन बैंक में मिलता है, उसकी भी बात हम नहीं कर रहे। हम बात कर रहे हैं कि आपके सारे टेस्ट नॉर्मल आए हैं, थोड़ा सा हो सकता है ओवुलेशन प्रॉब्लम हो, हो सकता है आपको पीसीओडी हो, एएमएच थोड़ा कम है, एएमएच थोड़ा छः से ज़्यादा है, इस तरह के केसेस सारे एक साथ समेटे जाते हैं और एक सब एक पूल में डाले जाते हैं। वो पेशेंट्स जिनको ना ट्यूब में प्रॉब्लम है ना जिनके मेल इनफर्टिलिटी है, उनको बेसिकली हम ओवुलेशन करवाते हैं। या तो उनके पीरियड्स इरेगुलर हैं या फिर पीरियड्स रेगुलर होने के बावजूद उनको बच्चा नहीं हो रहा है। तो ट्रीटमेंट शुरू कैसे करेंगे? ट्रीटमेंट शुरू करेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर अंडा स्टिमुलेट करें, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, आपकी बॉडी में, किसी भी लेडी की बॉडी में जिसको रेगुलर पीरियड आ रहा है, महीने में एक अंडा निकलता है, या तो राइट ओवरी से या लेफ्ट ओवरी से, वो किसी के हाथ में नहीं होता। कितनी बार पेशेंट मेरे पास आते हैं कि मैडम मेरी एक ट्यूब तो ख़राब है, वो तो निकल गई, दूसरी ट्यूब ठीक है, तो आप कुछ ऐसी दवाई दो कि उसी साइड से अंडा रिलीज़ हो, दूसरी साइड से अंडा ना रिलीज़ हो, तो वो किसी के हाथ में नहीं है। और ना ये बता सकते हैं कि किस महीने किस ओवरी से अंडा निकलेगा। ऐसा नहीं होता, कुदरत ने ऐसा कुछ बनाया नहीं कि एक साइड से एक अगर इस महीने लेफ्ट से निकला है तो अगले महीने राइट से निकलेगा, ऐसा कुछ ऑल्टरनेट होता ही नहीं है, ठीक है। तो हमारा ये काम है कि हम आपकी ओवरीज को इतना स्टिमुलेट कर दें, उनकी मशीन तेज कर दें कि वो एक के बजाय पाँच पाँच छः छः अंडे बनाएं।
तो उससे क्या होगा, ज़्यादा अंडे रिलीज होंगे तो ज़्यादा स्पर्म्स से फर्टिलाइजेशन होने के चांस बढ़ेंगे और उससे आपकी प्रेगनेंसी के चांस बढ़ेंगे। तो बेसिकली उन लेडीज़ को जिनको ना ट्यूब में प्रॉब्लम है ना उनके हस्बैंड में प्रॉब्लम है, हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, उसको बोलते हैं ओवुलेशन इंडक्शन। इस पर मेरा पहले भी वीडियो आ चुका है। ओवुलेशन इंडक्शन में हम तीन तरह की दवाइयाँ यूज़ करते हैं। एक होता है क्लोमिफिन सिट्रेट, एक होता है लेट्रोजोल और एक होता है एचएमजी यानी कि इंजेक्शन, ह्यूमन मीनोपॉजल गोनाडोट्रोपिन्स। ठीक है, इंजेक्शन हम बाद में देते हैं, पहले स्टार्ट करते हैं या तो क्लोमिफिन से या लेट्रोजोल से, या दोनों का कॉम्बिनेशन भी दे सकते हैं। डोजिंग आप छोड़ दीजिए क्योंकि डोजिंग काम डॉक्टर का है, मैं सिर्फ आपको नाम बता रही हूँ। डोज इसकी कम डोज से लेके हाई डोज तक जा सकते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिए, जो आप लोग गलती करते हैं, आप लोग डॉक्टर्स बदलते रहते हैं और कई बार पुरानी पर्चियाँ दिखाते नहीं हैं, या फिर कई बार डॉक्टर्स भी ध्यान नहीं देते कि पुरानी पर्चियों में कितनी बार दवाई लिखी गई है। अगर आप ऑलरेडी पाँच छः महीने ये दवाइयाँ खा चुके हैं, क्लोमिफिन खा चुके हैं, लेट्रोजोल खा चुके हैं, इसको प्लीज़ आगे ना लें, क्योंकि अब स्टेप आ गया कि आप थर्ड स्टेप पे जाएं, एचएमजी पे जाएं, क्योंकि ज़्यादा ये दवाइयाँ लेने से भी आपकी ओवरी ख़राब हो सकती है। आप एक तरफ तो कंसीव करने की कोशिश कर रहे हैं, इन दवाइयों की वजह से उल्टा इफेक्ट आ सकता है, ओवरी फेल हो सकती है। ठीक है, तो पाँच छः महीने से ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है कि ये दवाइयाँ ली जाएँ। कितनी बार पेशेंट्स गांव से ट्रीटमेंट लेकर आते हैं, छोटे पीएचसी सेंटर्स से या छोटे हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट लेकर आते हैं, जो अंधाधुंध उनको क्लोमिफिन खिलाए जा रहे हैं और उसके बाद वो बड़े सेंटर में आते हैं, तब तक उनकी ओवरी में काफ़ी डैमेज हो चुका होता है। तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखें। ठीक है, और कई बार डॉक्टर्स बदलने की वजह से भी ऐसा होता है, हर डॉक्टर वापस से ट्रीटमेंट स्टार्ट कर देता है, पुराना आपका ऑलरेडी इतना चल चुका था। ठीक है, तो सबसे पहले क्लोमिफिन, लेट्रोजोल या एचएमजी से आपको ओवुलेशन इंडक्शन दिया। अब इसमें दो तरह से होता है। एक होता है कि आपको पीरियड के तीसरे दिन से पीरियड के सातवें दिन, यानी कि पाँच दिन तक, तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, तीसरे से सातवें दिन या पांचवें से दसवें दिन तक। तो ये डिपेंड करता है आप डॉक्टर के पास कब जा रही हैं। दूसरे दिन से लेके पांचवें दिन तक कभी भी ये ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, ठीक है, तब से आपने स्टार्ट किया और पाँच दिन तक ये गोली खाई या साथ में इंजेक्शन लिए। सब डॉक्टर्स का तरीका अलग होता है। मैं इंजेक्शन और गोली साथ में देती हूँ पाँच दिन की, कुछ लोग इंजेक्शन लगातार पाँच दिन नहीं देते, ऑल्टरनेट डे देते हैं। तो बेसिकली आपने ओवुलेशन इंडक्शन लिया, इसका टाइम पीरियड सिर्फ पाँच दिन होता है। आप ये मत सोचिए मैं कभी भी पहुँच जाऊँगी। कितनी बार पेशेंट आते हैं, मैडम मेरे पीरियड को दस दिन हो गए, मेरे को बच्चा ठहरने की दवाई आज ही से शुरू करो, उसका टाइम निकल गया। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी में जो 28 डेज की साइकिल है, ओवुलेशन तो दसवें चौदहवें दिन हो जाता है, तो आपको ये शुरू से दवाई लेनी पड़ती है। शुरू के पाँच दिन के अंदर अगर आप डॉक्टर के पास नहीं गई तो दवाई का टाइम निकल गया। ठीक है, तो आपने दवाई ले ली। अब उसके बाद डॉक्टर आपको बुलाएंगे Follicular monitoring यानी कि sonography के लिए। कुछ डॉक्टर्स बुलाते हैं, कुछ नहीं बुलाते। जो डॉक्टर sonography करते हैं, जो आपको इंजेक्शन दे रहे हैं, वो डेफिनेटली बुलाएंगे। जैसे मैं अगर sonography कर रही हूँ और मुझे लग रहा है मैंने पेशेंट को हाई डोज इंजेक्शन दिया है, तो मैं sonography के लिए जरूर बुलाऊंगी। और मैं आपको इंजेक्शन देने से पहले पूछूंगी भी कि क्या आप आ सकते हैं महीने में तीन चार बार, क्योंकि आपको मैं अगर बुलाऊंगी तो आठवें दिन से बुलाना शुरू करूंगी, पीरियड के आठवें दिन, दसवें दिन, बारहवें दिन, अगर तीन दिन में नहीं हुआ तो चौदहवें दिन वापस से। तो मैं आपसे हमेशा पूछूंगी कि भाई आप कितनी दूर से आते हो। अगर आपको लगता है बार बार नहीं आ सकते तो आप सिर्फ दवाई लेके जाओ, मैं आपको इंजेक्शन नहीं दूंगी। क्यों नहीं दूंगी? इंजेक्शन हाई डोज होता है, इंजेक्शन से बहुत ज़्यादा अंडे बनते हैं, बहुत ज़्यादा अंडे बनने की वजह से आपके पेट में पानी भर सकता है, आपकी ओवरी में बड़ी बड़ी सिस्ट बन सकती है, जो कि आगे जाके आपको थोड़ा सा लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है। Not for everyone, but किसी किसी केस में हॉस्पिटल में एडमिशन की जरूरत पड़ जाती है अगर बहुत ज़्यादा सिस्ट बन जाए।
ठीक है, तो मैं ये खतरा आपके साथ नहीं लूँगी। तो जो भी जागरूक डॉक्टर्स हैं जिनको पता है क्या करना है, वो या तो आपको पूछ के आपको इंजेक्शन देंगे या फिर आपको इंजेक्शन देंगे नहीं अगर आप मना कर देंगे कि मैं नहीं आ सकती। अगर आप आ सकती हैं तो आपका जैसे ही इंजेक्शन खत्म हुआ पाँचवें दिन छठे दिन, यानी कि आपने डे थ्री से डे सेवन पाँच दिन का डोज ले लिया, अगले दिन से आपकी Follicular monitoring स्टार्ट हुई। Follicular monitoring मतलब कि सीरियल sonography, एक के बाद एक, एक के बाद एक sonography, उसको Follicular monitoring बोलते हैं। और इसका नाम कहाँ से आया? फॉलिक्यूलर, यानी कि आपके जो अंडे बन रहे हैं उसको फॉलिकल बोलते हैं। फॉलिकल की हम monitoring कर रहे हैं, उससे क्या पता चलता है कि आपका आठवें दिन फॉलिकल का साइज क्या था, दसवें दिन क्या था, बारहवें दिन क्या था, उसके हिसाब से हम आपकी दवाई का डोज चेंज करते हैं। कई बार पाँच दिन इंजेक्शन लगाने के बाद भी डोज अगर लगता है कि कम थी, आपके अंडे नहीं बन रहे, तो वापस से एक दो और देते हैं। कुछ डॉक्टर देते हैं, कुछ नहीं देते हैं, कुछ आपको हर दिन बुलाते हैं, मैं एक एक दिन छोड़ छोड़ के बुलाती हूँ। तो बेसिकली जब आपकी रूटीन में सीरियल sonography होती है उसको Follicular monitoring बोलते हैं। आइडियली एक अंडा जो अच्छा हेल्दी अंडा होता है अट्ठारह से बाईस मिलीमीटर का होना चाहिए। अगर 18 से कम है तो हम उसको छोटा मानते हैं, 22 से ऊपर जा रहे हैं तो हम मानते हैं बुढ़ा हो गया है, बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, ठीक है। तो जैसे ही 18 से 22 के बीच में आपके दो तीन अंडे बन जाते हैं, आपकी डॉक्टर आपको एचसीजी का इंजेक्शन देंगे। एचसीजी यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन, ठीक है, ये देते हैं पाँच हज़ार या दस हज़ार यूनिट का। तो जब भी आपको पाँच हज़ार या दस हज़ार का कोई इंजेक्शन लिखा है, पैसे की बात नहीं कर रही हूँ, यूनिट्स की बात कर रही हूँ, उस इंजेक्शन का नाम है एच सी जी पाँच हज़ार, एच सी जी दस हज़ार, ठीक है। तो इस तरह की जब आपको यूनिट लिखी जाती है, यानी कि वो इंजेक्शन आपके अंडा फूटने के लिए, वो अंडा बनने के लिए नहीं है। अंडा बनने वाले इंजेक्शन शुरू में देते हैं, जब आपको टैबलेट दे रहे हैं अंडा बनने की, उसको एच एम जी बोलते हैं, वो पचहत्तर या डेढ़ सौ के आते हैं, यानी कि उनकी यूनिट जो होती है, जो उनकी स्ट्रेंथ होती है, वो पचहत्तर या डेढ़ सौ होती है। जो पाँच हज़ार दस हज़ार वाला है वो एक ही लगता है, वो तब लगता है जब आपका अंडा इतना बड़ा बन चुका है कि अब फूटने को तैयार है। वो इंजेक्शन लगने के बाद करीब अड़तालीस घंटे में, यानी डेढ़ से दो दिन में आपका अंडा फूट जाएगा और आपके डॉक्टर आपको बोलेंगे अब आप जाइए और हस्बैंड वाइफ साथ में रहिए अगले सात दिन तक, ठीक है, क्योंकि वही बेस्ट टाइम होता है, क्योंकि आपका ओवुलेशन हम देख रहे हैं हो रहा है, ठीक है। इंजेक्शन लगने के बाद भी आपको वापस बुलाया जाता है sonography के लिए, क्योंकि कई बार इंजेक्शन लगने के बाद भी अंडा नहीं फूटता। अंडा नहीं फूटेगा तो वापस से एक इंजेक्शन लगेगा, उसके बाद भी नहीं फूटेगा तो आपकी साइकिल को वहीं ख़त्म कर देंगे कि बस और दवाई नहीं, अब आप पीरियड का वेट करो, पीरियड आ जाता है तो वापस से ट्रीटमेंट स्टार्ट करेंगे, पीरियड नहीं आया तो प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेना। कभी कभी ऐसा भी होता है कि भाई हम बोलते हैं कि शायद बच्चा ना ठहरे इस बार, लेकिन ठहर जाता है, क्योंकि हर चीज़ तो हम भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते ना। आफ्टर ऑल मेरी कहीं भी कोई भी कोई भी चीज़ पत्थर की लकीर नहीं है। अगर मैंने आपको बोला आपको सिस्ट बन गई है, लगता तो नहीं कि इस बार बच्चा ठहरेगा, तो जरूरी नहीं कि नहीं ठहरे, कई बार ठहर भी जाता है। और कई बार ऐसा लगता है इतने सारे अंडे थे सब फूट गए, इतना बढ़िया रिजल्ट आया है, पाँच अंडे इतने अच्छे फूट गए, तो भी पेशेंट को बच्चा नहीं ठहरता। तो बहुत कुछ तो कुदरत है, अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी अंदर बॉडी के अंदर क्या हो रहा है। तो आप समझ गए ओवुलेशन इंडक्शन क्या होता है, Follicular monitoring क्या होता है। Follicular monitoring के बाद जिस दिन आपके डॉक्टर आपको बोलेंगे आपका अंडा फूट गया, हमारा काम खत्म, हमारा काम खत्म, क्योंकि अब आपको और आपके हस्बैंड को साथ रहना है। अगर मान लीजिए आपका आईयूआई प्लान हुआ है, यानी कि इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन, तो ये टाइम होता है कि भाई आपको बोले आज आपका अंडा फूट गया है, अब आप एक घंटे रुको, आपके हस्बैंड के सीमन को लेके मशीन में वॉश करके उसको आपके अंदर इंजेक्शन से डाल दिया जाएगा। वो भी पाँच दस मिनट का प्रोसीजर होता है। उसको क्लीन करने में, वॉश करने में, सेंट्रीफ्यूज करने में, लैब में प्रोसेस करने में एक डेढ़ घंटा लगता है, ठीक है। तो आईयूआई उसी दिन होता है जिस दिन एग रप्चर होता है। और एग रप्चर कब होता है? आपको एचसीजी का इंजेक्शन लगता है उसके दो दिन बाद, डेढ़ से दो दिन बाद, ठीक है। तो ये तो हो गया आईयूआई। आईवीएफ की डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे, आईवीएफ से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आप यूट्यूब पे देख ही रहे होंगे, बहुत सारे आईवीएफ सेंटर्स उसको अपलोड करते रहते हैं। आईवीएफ में बेसिकली यही फर्क होता है कि आपके हस्बैंड के सीमेन को आपके अंदर नहीं डाला जाता, उस सीमेन को बाहर एक डिश में रखा जाता है, उसके अंदर आपके एग्स को डाला जाता है। तो आपके जो अंदर के एग्स हैं उनको हम अंदर नहीं फूटने देते, उनको हम इंजेक्शन से बाहर निकाल लेते हैं और उन दोनों को बाहर एक डिश में मिलाते हैं और तीन चार दिन तक उसको एक गर्म मशीन में रखते हैं, जिससे वो चार पाँच दिन का बच्चा बन जाता है, फिर आपके अंदर डाल देते हैं। उसकी डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे। तो ओवुलेशन इंडक्शन आपको समझ में आ गया, Follicular monitoring समझ में आ गया और ये समझ में आ गया आईयूआई क्या होता है, ठीक है। सो इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो बिल्कुल पूछिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, और मेरे को फॉलो करिए Instagram, फेसबुक और मेरा वेबसाइट है, आप उस पर जाके मेरे प्रोफाइल्स देख सकते हैं। मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन बुक कराने के लिए आप इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you very much.